तो सर अभी सलमान खान आने वाले अपने बैक टू बैक दो फिल्मे पहले तो सिकंदर के बाद अब वो किक टू के साथ भी आने वाले हैं तो आपको किक वन कैसी लगी थी भाई मैंने तो पहले ही बता दिया कि सलमान खान की हर मूवी अच्छी लगती है किक वन भी अच्छी पाते लेकिन सलमान खान के बात करेंगे तो सलमान इस दा बेस्ट आफ इंजेस्टी यार मेरी तरफ से तो यह है जैसे कि हम लोगों ने देखा थे पूरा एक्शन ड्रामा कॉमेडी के साथ फन के साथ एक मेसेज भी था तो अवराल अपको स्टूरी में क्या खास लगी और कै पिछले बार उन्होंने अमीरों को लूटा था बच्चों के हल्प करने के लिए तो आपको क्या लगता है इस पर किनको लूटने वाले यह तो मेकर्स पर डिपेंड करता है कि वह मलब क्या स्टूरी बना रहे हैं तो उनके विजन है कि क्या करना चाहिए किसको तो सर अभति सल्मान खान आने वाले अपने भाले दो फिल्म पहले सिकंदर के बाद वह tutoring u के साथ भी आने वाले हैं तो आपको के सिल्क वन कैसी लगी थी तो वहने पेहले लागी कि की सल्मान खान की हर ऑफकोथि गया लगती थी और इसकांट रहता है इसलिए दरसक को बहुत जादा खिच पाते हैं। किसी भी इस्टार की फिल्म की बात करेंगे… तो उतना दरसक नहीं खिच पाते हैं। लेकिन सल्मान खान की बात करेंगे, तो सल्मान is the best of industry मस था मज़ा था वाई सल्मान घान की तो किक अच्छी थी और सुल्तान और बजरंगी भाईजां तीन फिल्म अच्छी लगी मिरूब ओबर आल स्टोरी का जो वही जो लास्ट में मैसेज आया ना कि मतलब लोगों के सेव करने के लिए गलत काम भी करता है अट लिस्ट गलत नहीं तो जिनके पास है उनको तो करना ही चाहिए ना एड़ दैंड जैसे सोनो सर कर रहा है सब नहीं कर रहा है ना ठीक ही ठाक लगाता मैं बहुत चोटा था जब वह आई थी तो मुझे तो अच्छा लगा था तब देखके ही यार सच बताव तो मुझे आज ही पता चला पर जब पता चला ना तो बहुत ज्यादा हाइप क्योंकि किकमन भी बहुत अच्छा था नावाज उदिन सिदिकिये उसमें इतने बहतर अच्छे रहते हैं और उसका जो थीम अगेरा था वो बहुत ही सुपब था और किक्टू मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं कि देखने के लिए आफ्टर सू लॉंग सलमान सर दिखेंगे बहुतरीन मुवी थी यार उसके अंदर जो नवाजुदीन सिदिकिये उ और सलमान सर तो फिर जिस तरीके से अड़ेप्ट करते हैं चीज को आउटस्टेंडिंग थी रही कहा जा रहा है कि पिछले बार जो किकवन जब आई थी उसमें उन लोगों ने लूट कर बच्चों लोग की मदद की थी ताकि बच्चों लोग की पढ़ाई में उनकी जो भ बहुत ज़्यादा लोगों की मदद करेंगे यह मुझे पता है सलमान खान जो है वो जो भी मतलब फिल्म या कुछ भी वो करते हैं तो यार उस बंदे को पैसे की पड़ी नहीं है वो बंदा मतलब हर साल हर दिन हर पल हर मुमेंट वो अच्छा करना चाहते हैं जैसा कि मैं जानता हूँ और मुझे जैसा इंडेस्टी में हूँ तो मुझे जैसे उनके बारे में लोग बोलते हैं कि यार वो कहीं भी कभी ये नहीं सोचता कि यार मुझे नहीं लगता कि आदमी कभी पैसे गिनता भी होगा पैसे वो आदमी नहीं गिनता होगा वस उठा के रख देता होगा और उठा के दे देता होगा मतलब जसलाइक कर्ण जैसे रामायन में महवारत में आपने कर्ण का नाम सुना है कर्ण इतने अच्छे थे कि उनको एक बार बोला गया था कि आरजुन क्रिष्ण से आरजुन ने कहा कि मैं सर्व स्रेष्ट धनुकधर हूँ और मेरे अलावा भामेशा कर्ण का नाम क्यूं लेते हैं तो उनके मन में कहीं न कहीं आरजुन को चुब रहा था तो फिर कर्ण ने कहा कि ऐसा तुम देखो फिर उन्होंने उठा के मतलब पहार जितना सोने का दे दिया कि भाई ये लो और इसको तुमको बांटना है और बांटना है तो उन्होंने वो एक एक करके अरजुन बांटने लगे और फिर वो ही चीज कर्ण को बोला तो कर्ण ने बुला कि जाओ और सारे गाओंवाले को जितना चाहिए जा कि ले लो और वो ही आदमी है सलमान खान बिजनेसमेंस को लूट सकते हैं जो अच्छे बिजनेसमेंस जैसे टाटा जी बहुत अच्छे हैं उन तो अपने कमाई का 17% दान ही कर देते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो चूतिया होना रहे है तो उनको लूटे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है यह तो मेकर्स पर डिपेंड करता है कि वह मलब क्या स्टोरी बना रहे हैं तो उनके विजन है कि क्या करना चाहिए कि इसको लुटवाएंगे और कि इसको बचाएंगे वो तो उनके डिपेंड करता है इस बार भी मुझे ने मदब शोशल मेसेज तो डिफिनेटली देंगे पर मुझे ऐसा लग रहा कि थीम चेंज कर देंगे यह लूटेगा ने इस बार क्या पता मर्डर वगेरा करें कुछ भी कर सकते हैं यह तो डिरेक्टर सर और राइटर स लोगों को सोशल की तरफ किस तरीके से अप इन चीजों को प्रमोट कर सकते और यही एक माध्यम है जिससे आप प्रपर तरीके से लोग आपसे अट्रेक्ट करते हैं सीखते हैं लर्निंग लेते हैं अब इसके बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता वो तो एक्साइट है कि देखना पड़ेगा क्या है। भाई उनको देखके तो हम लोग आए यार इंडेस्टी में हम लोग जो भी एक्टर है अगर नसीर साहब ओम पुरी साहब और जो मतलब नाय कलाका यह आप मनोजबाज पर ही और इसके अलावा आप एक नाम लेंगे और अनपम खेर राजपाली आदब मतलब हमारे पास एक्टर है और यह बहुत हमारे लिए अच्छी बात है कि हमारे समय में उपर वाले ने इतना अच्छा अच्छा एक्टर इस समय में कि हम लोगों को मौका मिलेगा उनके साथ काम करने तो नसीर साहब तो यार नवाजूदीन सिद्धिकी अरे भाई भाई मैंने क्या कहा पंकज भीया हो गया पंकज तिर पाथी जी तो यह सब तो यार क्या बात है नहीं मुझे तो लगता है कि नवासर तो नवासर उनको होना चाहिए पर वो तो अब नहीं आएंगे तो उनके तरह कोई अगर कोई ऐसा बहुत अच्छा एक्टर आ गया जैसे मनोज बाचपई या फिर जैदी परावत आगया विजय वर्मा आ गया या फिर साउट सा गया किसी विलेन को लाए तो एक पैन इंडिया फिल्म में बन सकता है तो एक अच्छे एक्टर की उम्मीद है तो देखते है किख वन में हमने जैकलीन फेन्टाइज को देखा अथा सल्मान खान के साथ तो आपको क्या लगता है इसवारविफे उन कोई उना चाहिए किसी नही एक्ट्रिस iam चाहिए उसे तो नहीं होना चाहिए क्योंकि वह भाई इतने टैलेंट के कम ही तो है नहीं हमारे यह इतने एक से भरे हुए तो उमीद एक कोई अच्छा अच्छा आए और नोन भी हो नहीं भी नोन हो तो कोई फरक ने पड़ता है अक्टिंग मैटर करता है बस कोई अच्छा करते हैं तो और मदा आएगा ब्लॉक्बस्टर मूवी हो जाएगी फिर किक टू के अनॉंसिमेंट के बाद आदेंस में काफी बस चाहिए और आदेंस चाहती है कि इस बर हम विलेन में किसको देखने वाले हैं सलमान गान के साथ वैल ऐसे वीडियो के लिए बज़ू को आप सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें थैंक्यू